हेलो दोस्तों, चलिए हम लोग क्लास टेन के सब्जेक्ट हिंदी ए का सेट नंबर फोर को सॉल्व करते हैं, ठीक है। इससे पहले हम लोग सेट वन टू थ्री को सॉल्व कर चुके थे, आज हम लोग सेट फोर को देखेंगे। चलिए ठीक है, चलिए आपको जैसा कि पता होगा ये जो फर्स्ट टर्म का एग्जाम होने वाला है आपका दिसंबर मंथ में दो हज़ार इक्कीस बाईस के क्लास टेन के स्टूडेंट के लिए, उसके लिए JAC Board की तरफ से प्रत्येक सब्जेक्ट का पाँच पाँच सेट जारी किया गया है, ठीक है। तो आज को हम लोग सेट नंबर फोर को सॉल्व करेंगे, ये हिंदी ए है। चलिए देखिए इसमें कुछ जो ये खंड है, खंड क है, तो आप देख रहे होंगे यहाँ लिखा है खंड को, ठीक है। आपको इसमें एक पैराग्राफ दिया हुआ है, यहाँ से यहाँ तक आप पैराग्राफ को पढ़िएगा। पैराग्राफ को पढ़ने के बाद इसी से रिलेटेड पांच क्वेश्चन है, जैसा यहाँ लिखा है प्रश्न संख्या एक से पाँच तक आपको बनाना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अगर ये समझना है तो आप पैराग्राफ पढ़ लीजिएगा, तब आपको अच्छा सा समझ में आएगा, ठीक है। चलिए तो हम लोग क्वेश्चन नंबर वन से शुरू करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन लिखा है, मनुष्य का जन्म किसके बोझ के साथ होता है, ठीक है। इस क्वेश्चन के चार ऑप्शन दिए हैं, आपको सही ऑप्शन पे टिक लगाना होगा। तो पढ़ने के बाद आपको समझ में आएगा इन चारों ऑप्शन में से सही आंसर क्या होगा। तो फिलहाल इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, अहंकार, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो में लिखा हुआ है, दूसरों की उन्नति को मनुष्य क्यों नहीं देखना चाहता, है ना। जब दूसरों की उन्नति होता है तो मनुष्य नहीं देख पाता है, तो इसका आंसर इसमें दिया है ऑप्शन डी, ईर्ष्या भाव के कारण। तो इसका कारण था ईर्ष्या भाव। चलिए तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर हो गया option A, question number two का आंसर हो गया ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री को। क्वेश्चन नंबर थ्री में लिखा हुआ है, स्वास्थ्य और सजा सदाचार नष्ट हो जाते हैं, ठीक है। किसके कारण नष्ट हो जाते हैं? आपको चार ऑप्शन है, आपको सही आंसर चुनना है। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए, ईर्ष्या के बस में होने पर, क्वेश्चन नंबर थ्री का। क्वेश्चन नंबर फोर है, क्वेश्चन नंबर फोर में लिखा है, किसे भुलाकर मनुष्य निंद, निंदा में ही अपना जीवन बिताता है, आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा ऑप्शन बी, आत्म आत्मनिरीक्षण को भुलाकर मनुष्य निंदा में ही अपना जीवन बिताता है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर हम लोग फाइव को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में लिखा है, उन्नति का विलोम शब्द क्या है, ठीक है। आपको इसका विलोम शब्द बताना है। तो क्वेश्चन नंबर जो फाइव है इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अवनति। उन्नति का विलोम क्या हो गया? अवनति। इस प्रकार हम लोग क्वेश्चन एक से पाँच तक सॉल्व कर चुके हैं। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। इसमें आपको सिक्स से टेन नंबर क्वेश्चन सॉल्व करना है और आपको यहाँ नीचे कुछ क्या दिया हुआ है, पद्यांश दिया है, आपको इसको पढ़ना है फिर से। आप यहाँ से लेके पूरा नीचे तक पढ़ लीजिए अपने से, एक बार खुद से पढ़ लीजिएगा इसको। पढ़ने के बाद अब जब क्वेश्चन को देखिएगा तो आपको समझ में आने लगेगा, ठीक है। चलिए आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। हम लोग छोड़ देते हैं इधर, हम लोग सीधा प्रश्न पे आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे लिखा हुआ है, बादलों की तुलना किससे की गई है आपको बताना है। जो इस पैराग्राफ को आप पढ़िएगा तो आपको समझ में आने लगेगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जीवन के दुखों से की गई है, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर सेवन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में लिखा हुआ है, कवि का जीवन के प्रति दृष्टिकोण कैसा था? जो कवि थे उनका जीवन के प्रति दृष्टिकोण आपसे पूछा जा रहा है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए होगा, आशावादी था। क्वेश्चन नंबर एट, जीवन का इंद्रधनुष कैसे बनता है? जो जीवन है वो एक तरह का इंद्रधनुष है, तो इसको पैराग्राफ को पढ़ने के बाद आपको पता चलेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, आशा निराशा से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन, आशा का विलोम शब्द आपको बताना है, तो आशा का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? निराशा, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का। क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें लिखा हुआ नभ का पर्यायवाची शब्द क्या है, ठीक है। तो नभ का पर्यायवाची शब्द होता है आकाश, इसका मतलब ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा आकाश। तो यहाँ तक हम लोग का क्वेश्चन टेन तक कंप्लीट है। आगे देखिए ये खंड ख जो है ये क्या है, व्याकरण लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको व्याकरण से रिलेटेड क्वेश्चन इसमें पूछा जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन में लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से अकर्मक क्रिया किस वाक्य में है? आपको ढूंढना है चार वाक्य में अकर्मक कौन सा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बच्चा रोता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, जिसमें कर्ता क्रिया और कर्म तीनों उपस्थित हो वहाँ कौन सी क्रिया होती है, ठीक है, आपको बताना है। तो वो होता है सकर्मक, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, सकर्मक क्रिया होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह में लिखा हुआ है, कौन अरुण का अनेकार्थी शब्द नहीं है, आपसे पूछा है इसमें कौन सा नहीं है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चंद्रमा नहीं होगा, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर हम लोग चौदह को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह में लिखा है, जब समास का प्रथम पद अव्यय और प्रधान हो वहाँ कौन सा समास होगा, तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अव्ययीभाव समास। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर पंद्रह को। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में लिखा है, विद्यालय विद्या के लिए आलय कौन सा समास है, आपको बताना है, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तत्पुरुष समास, ये वाला ऑप्शन बी तत्पुरुष समास। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सोलह को। क्वेश्चन नंबर सोलह में लिखा है, नीला है जो अंबर, विग्रह पदों का सही समस्त पद क्या होगा, तो इसका हो जाएगा नीलांबर, इसका मतलब ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सोलह का। सत्रह नंबर में लिखा है, रचना के आधार पर किस वाक्य में एक प्रधान वाक्य और शेष आश्रित उपवाक्य होता है, रचना के आधार पर आपको बताना है, ठीक है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मिश्र, क्या हो जाएगा मिश्र। क्वेश्चन नंबर एटीन में लिखा है, समुच्चयबोधक अव्यय के दो प्रमुख भेद कौन से हैं, ठीक है। तो अठारह नंबर जो है इसका सही आंसर क्या होगा, तो अठारह नंबर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये वाला। क्या लिखा है, समाना अधिकार और व्यतिकरण, यानी अठारह नंबर का सही आंसर ऑप्शन सी है, ठीक है। चलिए हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन।
देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस में लिखा हुआ है पिताजी के द्वारा अखबार पढ़ा गया वाक्य का कौन सा भेद है, ठीक है। आपको भेद पूछा गया तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कर्मवाच्य। क्या हो जाएगा उन्नीस नंबर क्वेश्चन का आंसर? ऑप्शन बी कर्मवाच्य। क्वेश्चन नंबर बीस में लिखा है कर्तृवाच्य की कर्तृवाच्य के वाक्य में कर्ता के कार्य की, यहाँ डैश दिया हुआ मैंने खाली जगह में आपको भरना है, होती है, तो आपको बताना है खाली जगह में क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए प्रधानता। क्या हो जाएगा? प्रधानता। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अब देखिए ये आ गया आपका जो आपके पास आपकी क्लास का जो टेक्स्ट बुक है पाठ्य पुस्तक, उससे रिलेटेड ये दिया गया चीज़ है ना। तो उस बुक में से आपको एक गद्यांश उठाया गया है, आपको इस गद्यांश को पढ़ना है पहले, है ना। देखिए ये गद्यांश दिया हुआ है ना, यहाँ से यहाँ तक, आप इसे बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा एक बार, ठीक है। आपको गद्यांश पढ़ना है, इससे रिलेटेड यहाँ क्वेश्चन दिया गया है, तो हम लोग सीधा क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, देखिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस में लिखा हुआ है प्रस्तुत काव्यांश के कवि कौन है। तो आप जब बुक पढ़िएगा तो आपको दिख जाएगा कविता का नाम, ठीक है, और राइटर का नाम, आपको वो अच्छा से किताब को पढ़ लेना। तो इसका सही आंसर फिलहाल हो जाएगा ऑप्शन सी नागार्जुन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर बाईस को। क्वेश्चन नंबर बाईस में लिखा है दंतुरित का क्या अर्थ है। तो इसका अर्थ क्या होगा? तो दंतुरित का अर्थ होता है नए नए दांत, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी क्वेश्चन नंबर बाईस का। क्वेश्चन नंबर तेईस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस में लिखा है माँ बच्चे को क्या कराती रही, है ना, जो माँ है बच्चे को क्या कराती रही, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मधुपर्क, मधुपर्क। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस को। क्वेश्चन नंबर चौबीस में लिखा है कवि ने धन्य किसे कहा, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी होगा, यानी माता और पुत्र को कहा। तो ऑप्शन बी पे आप टिक लगा सकते हैं, माता और पुत्र को। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस को। क्वेश्चन नंबर पच्चीस में लिखा हुआ है बादल किस दिशा से आ रहे हैं। तो बादल जो है वो अज्ञात दिशा से आ रहे हैं, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पच्चीस का। क्वेश्चन नंबर छब्बीस में लिखा हुआ है कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो, इस पंक्ति का अर्थ क्या है। आपको इस पंक्ति का अर्थ बताना है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर छब्बीस का? ऑप्शन बी होगा, ये वाला क्या है, फागुन की हरियाली महसूस करना, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में लिखा है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म कब हुआ। जब आप टेक्स्ट बुक पढ़िएगा तो आपको ये मिल जाएगा। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अठारह सौ निन्यानवे। चलिए अगला क्वेश्चन, चलिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस में लिखा है मर्दाजा ना लही के माध्यम से सूरदास की गोपियां कौन सी मर्यादा ना रखने की बात कह रही हैं, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए प्रेम की मर्यादा, ठीक है। चलिए तो हम लोग का ये कंप्लीट हो चुका। अब फिर से यहाँ पर आपको देखिए गद्यांश दिया है, आपको ये गद्यांश को पढ़ना है और इसी से रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन आंसर को सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन नंबर हम लोग उनतीस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस में लिखा हुआ है लाहदार साहब को क्या अच्छा नहीं लगा, ठीक है, आपको बताना है। आपको चार ऑप्शन दिया गया है, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी, ये वाला। क्या लिखा है, पान वाले के द्वारा एक देशभक्त का मजाक उड़ाना या उड़ाया जाना, ये हालदार साहब को अच्छा नहीं लगा। चलिए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीस को। तीस में लिखा है बूढ़ा मरियल या बूढ़ा मरियल सा लंगड़ा आदमी कौन था, है ना, बूढ़ा मरियल सा एक लंगड़ा आदमी था, वो कौन था, तो वो कैप्टन साहब थे, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, कैप्टन। कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। चलिए क्वेश्चन नंबर तीस तक हम लोग का कंप्लीट है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं इकतीस से। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में लिखा है कैप्टन क्या काम करता था ना, तो कैप्टन एक फेरी वाला था, नहीं ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। चलिए अगला देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर बत्तीस को। लहदार साहब पान वाले से क्या जानना चाहते थे, है ना, वो क्या जानना चाहते थे लहदार साहब, तो वो कैप्टन के बारे में जानना चाहते थे, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बत्तीस का। हो गया यहाँ तक। चलिए अगला देखिए, ये लिखा हुआ निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प का चयन करें। यहाँ कुछ क्वेश्चन आंसर है, हम लोग उसको पढ़ते हैं, चार ऑप्शन है, टिक लगाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में लिखा है लेखक बाल गोविंद भगत की किस विशेषता पर अत्यधिक मुग्ध था, ठीक है, तो थर्टी थ्री जो है इसका सही आंसर ऑप्शन सी होगा, मधुर गान पर, ऑप्शन सी थर्टी थ्री का। देखिए थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन में लिखा है बाल गोविंद भगत पाठ के आधार पर बताएं रोपनी किसे कहते हैं ना, धान की रोपाई को रोपनी कहते हैं, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस में लिखा है बाल गोविंद भगत के संगीत को लेखक ने क्या कहा, ठीक है, तो वो जादू कहा, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पैंतीस का, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग छत्तीस नंबर को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर छत्तीस में लिखा है बाल गोविंद भगत कौन से माह में प्रभातियाँ शुरू करते थे, तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा कार्तिक महीना में, ठीक है, यानी कार्तिक में। यहाँ तक कंप्लीट है। अब हम लोग का सैंतीस से चालीस तक क्वेश्चन सॉल्व करना है। इससे पहले यहाँ गद्यांश फिर एक दिया हुआ है, आप इस गद्यांश को पढ़िए, नीचे और भी थोड़ा है, ये हो गया। अब इसी गद्यांश से रिलेटेड यहाँ पर ही प्रश्न है। थर्टी सेवन में लिखा है प्रस्तुत कहानी के लेखक कौन है। आपको जो प्रस्तुत कहानी आप पढ़िएगा ये टेक्स्ट बुक से लिया गया है, पाठ्य पुस्तक ही है, इसीलिए पढ़ने से आपको पता चल जाएगा कौन से चैप्टर से लिया गया है, तो आपको बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, शिव पूजन सहाय। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस में लिखा है लेखक की माँ काजल कहाँ लगाती थी। जो लेखक की माँ थी आपसे पूछा वो काजल कहाँ लगाती थी, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा नाभि और लीलार में। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, उनचालीस और चालीस, आखिरी दो क्वेश्चन बचा हुआ इसको भी देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में लिखा है माँ चोटी में लेखक को क्या बांध देती थी, ठीक है, तो क्या बांध देती थी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, है ना, फूलदार लट्टू। और आज का आखिरी क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, इसमें चालीस नंबर क्वेश्चन में लिखा है लेखक किसकी गोद में सिसक सिसकते सिसकते बाहर निकलते थे, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बाबूजी की गोद में। चलिए कंप्लीट है। तो हम लोग का इस प्रकार क्वेश्चन चालीस कंप्लीट हो चुका है। और ये हिंदी ए का मतलब हिंदी सब्जेक्ट का जो ए ग्रुप है, एक होता है ना हिंदी ए हिंदी बी, तो हिंदी ए है उसका सेट नंबर फोर है, ठीक है। उसका हम लोग सॉल्यूशन देख लिए, क्या होगा आंसर हम लोग देख लिए। अब हम लोग हिंदी ए का सेट फाइव को सॉल्व करेंगे तो हम लोग का हिंदी का पूरा कंप्लीट हो जाएगा सेट, ठीक है। चलिए तो हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक थैंक यू.